श्री कृष्ण विद्यार्थे मित्रों सिद्धी इंदी विद्याले यूटूब चैनल में आप सबका स्वागत है इस वीडियो के अंतरगत हम कक्षिया नाइन्थ विसाई सामजीक विक्यान मैं जैदेव जानी और हम लोग पार्ट नंबर 16 जिसका नाम जलवायू उसके बारे में चर्चा कर रहे थे हैं इसके अंतरगत हमने अगले विडियो के अंदर सित्रुतू के बारे में जानकारी प्राप्त की थी शित्रुतू का समयकाल है दिसंबर से फरवरी ठीके 22 सितंबर से लेकर 21 मार्स तक सुरी की किरने कोन से गोलार्द पर दक्षिन गोलार्द पर लंब वद पढ़ती है और तीर्ची कहां पर पढ़ती है उत्तरी गोलार्द में और भारत उत्तरी गोलार्द में होने के कारण बारत में ठंडी मौसम का अनुभव होता है या फिर शितरुतु का मौसम का अनुभव होता है उसके पसट कौन-गण से विश्थार और का तापमान नीचे जाता है तो इसके अंदर आपने धेखा था थंडी में दिल्ली, और तबी वहाँ पर हिमाले में हिम बर्शा होती है और उत्तरी भारत की मैदान की तरफ आती है जिसकी वज़े से बाद में राजेस्तान और गुजरात में शीत लहर चाज आती है इम पढ़ने से कपास जैसी फसलों को नुक्षान भी होता है इतना आमने अगले वीडियो के अंदर जानकारी प्राब्द की थी अब आगे बढ़ते हैं अभी जो फोटोग्राफ्स तुमारे स्क्रीन के उपर दिखाई दे रही है वो है जेट स्ट्रीम की जेट स्ट्रीम के बारे में यह तुमारे कितिन जादा जानकारी के लिए है जनरल अवेडनेस के लिए दिया गया किताब के अंदर जेट स्ट्रीम यानि कि दोनों गोलार्दों में लगबक 30 दिगर अक्षान्स के आसपास 8-15 किलिमोटेर के उच्चाए के वातारों में पाए-पाकार के पट दिखाई देती है तो यहां पर तुम लोग देख सकते हो कि यह दोनों गोलार्थ है यह उत्तरी गोलार्थ और यह दक्षिन गोलार्थ इन दोनों परे देखो पाए-पाकार की कुछ पट्टिया दिखाई देर यह दोनों दिखाई देर दोनों गोलार्थ के अंदर तो यह ुचीप पठ्ट्यागों क्या कहते है जेत स्ट्रीम कहते है तो इसे जेट स्ट्रीम या Mind के नाम से जानता है जेट श्रीम की ओसत गती लगबग 150 किलोमेटर प्रती गंटा है देखो यहां पर दिखाई दे रही है यह दूसरी फोटोग्राफ से भी आई है तुमारी पृत्वी की तीके गोला के अंदर जो जिसकी गती कितनी 150 किलोमेटर प्रती गंटा और इस पट्टे के माध्यम मध्य 200 किलोमेटर प्रबंध रहता है और पूर्वी में गर्मी पूर्वी गर्मी में प्राय दिप्य पारत के उपर स्थीर होते ही अधिक मुचाय पर बहने वाले पौन वर्षा लाने में सहायक होते हैं तो यह जो दिखाई दे रहा है यह वाला पट्टा ठीक है कितनी प्रती कि से एक सोपचास किलोमेटर की पती गंटा से यहां पर देख होई सारी जेट स्थीम की फोटोग्राफ की इस प्रकार से वायू बैती है और में तो यह पट्टिया दिखाई देती है इसे क्या करते है जेट स्थ्रीम कहते हैं कि उसकी परशान जेट स्थीम को अगर आकाश मे केहते हैं यह रहां Jet performed के बारे में जानकारी च Leah के माहसम के संबंद में समस्भाइल पत्र में की बार बार उपयोग किये जाने वाले कुष सब्दों को पहचान Size by class stream विक्षो गैन की western diас डिस्टर्बंस जिसमें दौलों को玩 कंत में लगबक 30 से अक्षान्स के आसपास आठ किलोमीटर आठ किलोमीटर से पंदरा किलोमीटर के उच्छाए कि तापमान वातर में पाय पागर की पट्टी अभी जो आगे की फोटोग्राफ सो के अंदर तुम लोगों ने दिखा उसके बारे में यहां पर लिख कर दर्शा गया है तो इसे अब आगे बढ़ते हैं पक्ष्चिम मिक्षोग तो पक्ष्चिम एश्या के उपर निर्मी जेर्श्ट्रीम पूर्व दिशा की और बैता है और उसका प्रभाव एश्या के देशों के कौन से उत्तर पूर्वी भारत पाकिस्तान अभगानिस्तार पर पड़ता है और इन प यह कभी-कभी विक्षोग डालते हैं परिणाम सरु भूचे पहाडी प्रदेशों में पारी इम बर्षाद अता मैदानी प्रदेशों में थोड़ी बहुत बर्षाद पड़ती है तो यह रहा तुम लोग का जेट स्ट्रीम कि जेट स्ट्रीम या रेप्ष्चिम यहां से देखो यह पश्चिमीला का है यहां से पूर्व की और बहते हुई कहां पर तो अफगानिस्तान पाकिस्तान फिर भारत और बांगलादेश पर इसका प्रभाव डालते हैं और यहां पर यह टकरा जाती है जिसकी वज़े से क्या होता है कि इसकी वज़े से कभी- बार दूल बरे तुफान कहां पर आते हैं बांगलादेश के अंदर दूल बरे तुफान आते हैं यहां पर यह जो हमारा पारत का पहाड़ी विस्तार है हिमाली पहाड़ी विस्तार यहां पर क्या होता है तो यहां पर उत्तरी बार उलाड़त के अंदर टकराने से क्या होत वर्षा होती है जिसकी वुझे से कुछ एक विस्तारों के अंदर भारत के कुछ एक विस्तारों में क्या होता है बर्षा का भी अनुभव होता है और यहां पर रभी फसलों को काफी नुक्षान को है रभी फसल के लिए अत्यांत आशिर्वात सरूप होती है और यह वर्षा रभी फसल के लिए अत्यंत आशिर्वात शरूप होती हैं यह रहां वेस्टन डिस्टर्बंस के बारे में देखो यहां पर सारे देशों के नाम दर्शा गये हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान पिर उसके परशात इरान तुर्के मिनिस्तान तर्जाकिस्तान और यह इंडिया यहां पर आकर ठकड़ाते हैं यह हो गया वेस्टन डिस्टर्बंस की बारे में तो अत्यंत आशिर्वात शरूप होती है इसके कारण कभी-कभी गुजरात में भी बे मौसमी बरसात होती है जिसे कई बार कुरुशी को हानी पहुंचती है और इस हो जिसे गुजरात के प्रश्ट्रीम और प्रश्ट्रीम इविक्षोप के बारे में जानकारी ठीक है इसके परशाद आगे देखेंगे शितरुतु के बारे में और भी अधिक जानकारी वीडियो के अंदर कुछ समझ में ना आया हो तो बता सकते हो आशा रखता हूँ जो पड़ाया या जो इसमें सबको समझ माया होगा वीडियो को सुनने के लिए धन्यवाद